Hello everyone, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS Astrology. Guys, आज की नई और ताजा खबर कि मंगल यानी mars transit हो रहा है आज से gemini साइन में और सेकेंड ऑफ जून तक mars gemini साइन में ही रहेगा। दूसरी तरफ सन भी transit हो चुका है एरीज साइन में, जहां पर सन अपने एग्जल्टेशन में होता है। तो सन एरीज साइन में यानी मंगल के घर में, और मंगल यानी mars सन से थर्ड अवे। सन रिप्रेजेंट करता है गवर्नमेंट को और mars रिप्रेजेंट करता है गवर्नमेंट की पावर को, यानी पुलिस और मिलिट्री कंट्रोल। तो mars जब सन से थर्ड वे जा रहा है और gemini साइन में आ रहा है तो यहां सन की पावर भी बहुत ज्यादा है और mars की पावर भी बहुत ज्यादा है। mars अगर थर्ड हाउस की एनर्जी में होगा, gemini साइन में होगा, तो वहां से mars का फोर्थ एस्पेक्ट वर्गो साइन के ऊपर पड़ेगा और सेवेंथ एस्पेक्ट सेजी साइन के ऊपर पड़ेगा और एट्थ एस्पेक्ट कैप्रिकॉन साइन के ऊपर पड़ेगा, जो mars का अपना उच्च राशि मानी जाती है। यानी mars जब कैप्रिकॉन साइन में होता है तो mars अपने एग्जल्टेशन में होता है और कैप्रिकॉन साइन में ऑलरेडी saturn की प्लेसमेंट है, तो मामला बहुत ट्रिकी है। अब इससे होगा क्या? बहुत सिंपल बात है कि सरकारी जो तंत्र है उनके पास एक अपना बल है, एक अपनी पावर है, क्योंकि सूर्य अपने एग्जल्टेशन में है। तो इस पीरियड में आप सरकारी लोगों से तो बिल्कुल भी पंगा ना लें। सरकार जो भी बोल रही है करते चले जाओ। अगर सरकार बोल रही है नाइट कर्फ्यू तो नाइट कर्फ्यू, सरकार बोलती है lockdown तो lockdown, सरकार बोलती है कि टाइम से जाके वैक्सीन्स वगैरह लो, लगवाओ तो करो। पुलिस बोलती है ये रास्ता बंद वो रास्ता शुरू, तो वहीं से जाओ। तो इन सारी चीजों का पालन आपको करना पड़ेगा, क्योंकि सूर्य अपने एग्जल्टेशन में है। तो सूर्य जब अपने एग्जल्टेशन में होगा और saturn अगर कैप्रिकॉन साइन में होगा तो सरकार की जो पावर है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। इस टाइम सरकारी कंट्रोल भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा।
कि कितने बजे आपको घर से निकलना है, कितने बजे आपको घर के अंदर घुसना है, कहाँ आपको जाना है, कहाँ आपको नहीं जाना है, कैसे जाना है, किस तरीके से जाना है। इन सारी चीजों को आपको फॉलो करना ही पड़ेगा, तभी कोविड 19 कंट्रोल में आएगा। और मंगल जैसे gemini साइन में आया है तो gemini साइन का संबंध है छोटे मोटे काम से, आस पड़ोस की चीजों से, जैसे घर से चले गए, सब्जी मंडी चले गए, सब्जी लेके आ गए, तरकारी लेके आ गए, या मोबाइल रिचार्ज करवाना है, चले गए कहीं पर दुकान में, मोबाइल रिचार्ज करवा के आ गए, या किसी फ्रेंड से मिलना है आस पड़ोस में, वहां चले गए, मिल मिला के आ गए, घर से बाहर जाना है, दूध लेके आना है, वो लेके आ गए। तो आसपास का जो ट्रैवल है, आसपास का जो ट्रैवल है उसके ऊपर भी सरकारी कंट्रोल रहेगा। यानी लोकल कॉलोनीज में, छोटी मोटी जगह, मॉल्स के बाहर, दुकानों के बाहर पुलिस आपको दिखाई देगी और पुलिस का कंट्रोल भी आपको दिखाई देगा। gemini साइन का संबंध है कम्युनिकेशन से। तो इस पीरियड में क्या होगा कि जितने भी news चैनल हैं वो सारे एक्टिव हो जाएंगे, बहुत ही फास्ट कम्युनिकेशन जो है वो स्टार्ट होगा। वहां ये हो गया, यहां वो हो गया, इतने लोगों के साथ ये हो गया, वहां कोरोना फैल गया और इतने लोग कोरोना से मारे गए, इतने लोग ठीक हो गए, ये सारी चीजें आप इस पीरियड में देखेंगे। और अगर कुछ भी आप उल्टा सीधा करते हैं तो पुलिस का कंट्रोल भी आपको देखने को मिलेगा, यानी पुलिस आपके ऊपर कोई ऐसी कार्रवाई कर सकती है जिसके कारण आपको तकलीफ हो सकती है। तो आसपास में भी अगर कहीं निकल रहे हैं तो सावधानी से जाएं, मास्क वगैरह लगा के जाएं, ट्रैफिक कानून का पालन करें, जो भी बताया जा रहा है, जो भी समझाया जा रहा है, उन सब चीजों को करें। और ये जो कार्यक्रम है ये सेकेंड जून तक रहने वाला है और इससे फायदा भी है क्योंकि मंगल का फोर्थ एस्पेक्ट वर्गो साइन के ऊपर पड़ रहा है। वर्गो साइन यानी डिजीज का साइन, बीमारी का साइन। तो मंगल का अगर एस्पेक्ट, फोर्थ एस्पेक्ट अगर वर्गो साइन के ऊपर पड़ेगा तो जो भी कंट्रोल हो रहा है, जो भी सरकार कंट्रोल करना चाह रही है, उन सब चीजों के थ्रू कोविड 19 भी खत्म होगा। पूरी तरीके से खत्म ना हो, लेकिन कुछ हद तक जो चीजें बढ़ रही हैं वो चीजें कंट्रोल में आएंगी, केसेस भी कम हो सकते हैं। और सूर्य अपने एग्जिल्टेशन में है तो जब गर्मी बढ़ेगी तो उसका असर भी कोरोना के ऊपर थोड़ा बहुत होगा।
पूरा खत्म ना हो लेकिन कंट्रोल तो फिर भी होगा, क्योंकि गर्मी का असर बीमारियों के ऊपर पड़ता है। जितने भी लोग जुकाम खांसी से परेशान हैं, वायरल फीवर चल रहा है, ये सारी चीजें कंट्रोल में आएंगी सूर्य के उच्च होने से। और mars का सेवेंथ एस्पेक्ट जो है वो नाइन्थ हाउस में भी पड़ रहा है। नाइन्थ हाउस यानी पूजा पाठ, धार्मिक कार्यक्रम, पब्लिक फंक्शन। तो कहीं भी ऐसी जगह आप जा रहे हैं तो वहां भी सावधानी से आपको जाना है, वहां भी सरकारी चीजों का पालन करना है। mars का एट्थ एस्पेक्ट जो है वो कैप्रिकॉर्न साइन के ऊपर पड़ रहा है। कैप्रिकॉर्न साइन का संबंध है चीजों को कंट्रोल करने से, यानी सिस्टम से। तो जो भी सरकारी तंत्र है और जो भी उनका सिस्टम है उसका आप पालन करें, उससे आपको बेनिफिट होगा। तो mars अगर gemini साइन में आ रहा है तो daily की चीजों में बढ़ोतरी होगी, लेकिन उसके ऊपर कंट्रोल भी रहेगा, सरकारी कंट्रोल भी चलेगा। ऐसा नहीं है कि lockdown बहुत लंबे टाइम तक चल रहा है या जो नाइट कर्फ्यू है बहुत लंबे टाइम तक चल रहा है, छह महीने साल भर, ऐसा नहीं होगा, कुछ टाइम के लिए लेकिन ये चीजें होंगी और इससे आपको बेनिफिट भी होगा, क्योंकि mars का फोर्थ एस्पेक्ट जो है वो वर्गो साइन के ऊपर पड़ रहा है, तो बीमारी भी कंट्रोल में आएगी। सो गाइज, आज मैंने आपको बताया कि mars gemini साइन में transit हो रहा है और सन भी एरीज साइन में transit हो चुका है। तो सन अपने एग्जल्टेशन में है, mars उससे थर्ड अवे है और सूर्य को जैसे हम जानते हैं, सूर्य यानी गवर्नमेंट और mars जो है गवर्नमेंट की पावर, और mars सूर्य से थर्ड अवे यानी गवर्नमेंट की पावर आपको देखने को मिलेगी। तो जितने भी राज्य हैं अलग-अलग, यहां पर अब आप देखेंगे कि पुलिस का जो कंट्रोल है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। दो चार पांच दिन में आप देख लेंगे ऐसी चीजें होने वाली हैं जो मैं बोल रहा हूं। सो गाइज, आज मैंने आपको बताया कि mars का transit gemini साइन में हो रहा है तो उससे क्या-क्या चीजें हो सकती है। अगर आप भी जानना चाहते हैं किसी ऐसी चीज के बारे में तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनली हमसे मिलना चाहें तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू हमसे बात भी कर सकते हैं, हमसे मिल भी सकते हैं और हमारे साथ बैठ के ग्रीन टी पी भी सकते हैं। लेकिन एक सबसे बड़ी बात ये, गूगल प्ले स्टोर में जाएं, SPS astrology लिखें, वहां से ऐप डाउनलोड कर लें। और दूसरी चीज ये कि जो SMART CLASSES जो स्टार्ट हो चुकी हैं उनको भी ज्वाइन करें, क्योंकि उनके चार्जेस बहुत ही कम हैं, बहुत ही ज्यादा कम है। आपको लगेगा नहीं कि आप कहीं पर फीस दे रहे हैं, बहुत ही कम चार्जेस हैं। तो SMART CLASSES को ज्वाइन करें, आपके लिए बहुत अच्छा टाइम है। Okay guys, take care, love you all and good bye.